Hi guys, what's up, मैं हूं Rimta and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूं लेटेस्ट horror रिलीज जिसका नाम है the visitor, जिसे डायरेक्ट किया है जस्टिन पी लैंग ने, जिन्होंने the dark और सेवेंथ डे जैसी मूवीज को भी डायरेक्ट किया है। और इनकी एक खास बात यह है कि ये हमेशा रेड शूज पहनते हैं। गाइस इस मूवी की I M D B rating अभी फ्लक्चुएट हो रही है क्योंकि ये मूवी लेटेस्ट horror रिलीज है और फिलहाल इस मूवी की I M D B rating four point four की है। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे दूं कि मेरे दूसरे चैनल पे सुपर नेचुरल सीजन थ्री का एक्सप्लेनेशन मैंने अपलोड कर दिया है। So go and enjoy the explanation और मुझे बताइएगा कि आपको वो एक्सप्लेनेशन कैसा लगा। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this movie. कहानी शुरू होती है और हम अपने मेन कैरेक्टर रॉबर्ट को देखते हैं जो अपनी वाइफ माया के साथ उसके बचपन के घर में रहने आए थे। ये लोग लंदन से यहाँ रहने आए हैं जहाँ उन्होंने शादी की थी। गाइस इनके साथ लंदन में कुछ बुरा हुआ था, इसीलिए वो वहाँ से माया के होम टाउन शिफ्ट हो गए थे। अब हम रॉबर्ट को देखते हैं जो अपने बैग्स को घर में लेकर आता है और माया एक रूम के बाहर जाती है जहाँ वो जमीन के एक टुकड़े से बॉक्स निकालती है जिसमें एक डॉल थी और वो ये कहती है family health straw and stone start a new. ये कहकर वो हल्की सी स्माइल देती है जो कि काफी अजीब था, लेकिन इसका जवाब हमें आगे मिलेगा। सीन यहाँ से रॉबर्ट पे शिफ्ट होता है जो कुछ पिल्स ले रहा था जो उसकी एंजाइटी के लिए थी। ये पिल्स उसे सिर्फ इमरजेंसी में लेनी थी, लेकिन वो फिर भी इसे रेगुलर बेसिस पे ले रहा था। पिल्स लेने के बाद वो अपने रूम से नीचे जा रहा होता है कि तभी स्टेयर के ऊपर लगी बुक शेल्फ से एक बुक गिरती है, इसीलिए वो बुक को वापस रख देता है और वहाँ ऊपर के रूम का डोर अपने आप ओपन हो जाता है। चेक करने पे वहाँ कुछ पुराना ढका हुआ सामान रखा था, लेकिन रॉबर्ट उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देता। इसके बाद माया और रॉबर्ट टाउन के एक बार में जाते हैं जहाँ उनकी मुलाकात जस्ट नाम की एक बारटेंडर से होती है। वो पहले से माया को जानती थी और हमें ये भी पता चलता है कि थोड़े ही टाइम पहले माया के फादर की डेथ हुई है जिनका नाम था एडगर, और वो उस टाउन के काफी रिस्पेक्टेड पर्सन थे क्योंकि वहाँ बैठे काफी लोग उन्हें ड्रिंक्स ऑफर करते हैं और उनके कमबैक को सेलिब्रेट करते हैं। यही नहीं, वहाँ एक ओल्ड मैन भी इन्हें मिलता है जिसका नाम जोसेफ था। वो शायद एडगर का पुराना दोस्त था। वो लोग थोड़ी देर बात करते हैं और सीन यहाँ से शिफ्ट हो जाता है और हम उन दोनों को उनके रूम में सोता हुआ देखते हैं। बार में रॉबर्ट ने काफी ज्यादा ड्रिंक कर ली थी, इसीलिए वो आते ही सो गया था। उसे कुछ आवाज आती है, इसीलिए वो उठ कर देखता है और आवाज उसी रूम से आई थी। वहां जाकर देखने पे उसे वही लेडी दिखती है जो ओल्ड थी और जिसकी आंखें सफेद थीं। वो काफी अजीब दिख रही थी। वो रॉबर्ट को देखकर welcome कहती है और एकदम से चिल्लाने लगती है, जिससे रॉबर्ट डर जाता है और उसकी आंख खुल जाती है।
उसे देखकर माया भी उठ जाती है और रॉबर्ट को संभालती है। काफी ज्यादा डर गया था। माया उसे कंफर्ट करती है और इंटीमेट होने की कोशिश करती है, पर रॉबर्ट मना कर देता है क्योंकि अब वो ये नहीं करना चाहता था। और हमें एक काफी बड़ी बात पता चलती है कि उनके यहाँ आने से पहले लंदन में माया का मिसकैरेज हो गया था और इसकी वजह वो एक दूसरे को मानते थे। इसी डर से रॉबर्ट बच्चे पैदा नहीं करना चाहता था और माया उसे समझाती है और उसे विश्वास दिलाती है कि इस बार ऐसी कोई गलती नहीं करेगी, इसीलिए उसे भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। माया ने अपने बच्चे और पिता को हाल ही में खोया था, पर वो फिर भी इसके लिए रेडी है और वो भी यही चाहती है कि वो एक बार और ट्राई करें। इतना इंसिस्ट करने पे रॉबर्ट राजी हो जाता है और वो दोनों इंटीमेट होते हैं। इसके थोड़ी देर बाद रॉबर्ट घर साफ करने नीचे आता है, जहां उसे माया और उसकी माँ की एक फोटो दिखती है। गाइस, इस फोटो में वही लेडी थी जो रॉबर्ट को उसके सपने में दिखी थी। ये उसके लिए काफी कंफ्यूजिंग था, इसीलिए वो फिर से अपने रूम में चला जाता है और वहाँ उसे एक पेंटिंग मिलती है जिसे देखकर वो काफी शौक था क्योंकि वो पेंटिंग हूबहू उसी के जैसे दिखने वाले इंसान की थी। और जब ये वो माया को दिखाता है तो वो इस बात को इतना सीरियसली नहीं लेती और इसका रीजन वो ये बताती है कि उसके फादर काफी ट्रैवल करते थे और वो हर नई जगह से आर्ट और एंटीक्स ले आते थे और उन्होंने ये पेंटिंग भी ऐसी किसी जगह से ली होगी। लेकिन रॉबर्ट को ये सही नहीं लगता क्योंकि सेम फेस की फोटोज लोगों को म्यूजियम में देखने को तो मिल जाती है पर अपने ही घर में नहीं मिलती। पर फिर भी माया उसे इतनी टेंशन ना लेने के लिए कहती है और इसे कोइंसिडेंस बता के ये बात खत्म कर देती है। यहाँ से रॉबर्ट एक शॉप पर न्यूज़पेपर लेने जाता है जहाँ उसे केथी नाम की एक लेडी मिलती है। वो रॉबर्ट को देख के शौक थी और वो उसे न्यूज़पेपर देती है। इसके अलावा वो उसके कान में ये भी कहती है, art is a lie that makes us realise the truth, जिसका मतलब था कि कला एक झूठ है जो हमें सच समझाती है। ये रॉबर्ट को समझ में नहीं आता और वो वहाँ से चला जाता है। अब वो वापस आके गार्डन साफ करता है और उसे गार्डन में सांप की स्किन मिलती है जिसे वो बाहर फेंक देता है। यहाँ से हम रॉबर्ट को न्यूज़पेपर पढ़ता हुआ देखते हैं जिसमें उसे एक स्लिप मिलती है जो केथी ने उसमें डाली थी और उस स्लिप पे एंटीक शॉप का नाम और एड्रेस लिखा था, डेलाक्रोइक्स आर्ट एंड एंटीक्स। ये देखकर वो कुछ सोचता उससे पहले ही माया वहां आ जाती है जो उसे उसके फादर का ओल्ड सूट पहनने के लिए कहती है क्योंकि उस टाउन के लोगों ने उनकी याद में एक सेरेमनी रखी थी। अब उस सेरेमनी में हम जोसेफ को एक स्पीच देता हुआ देखते हैं जहां हमें ये पता लगता है कि एडगर के पूर्वज ने ही इस टाउन को बनवाने में काफी योगदान दिया था और एडगर ने भी इस टाउन के लिए बहुत कुछ किया था और इसीलिए उसकी याद में ये सेरेमनी रखी गई थी। वहाँ केथी भी मौजूद थी पर वो वहाँ से थोड़ी ही देर में चली जाती है जिसके चेहरे पे टेंशन थी। सेरेमनी के बाद रॉबर्ट फिर से उसी शॉप पे जाता है जहाँ केथी नहीं मिलती।
बल्कि उसे कोई और लेडी मिलती है और वो उससे कहती है कि केथी अभी वहाँ नहीं है। और इसके अलावा वो उससे ये भी कहती है कि उसके आने के बाद ब्रियार ग्लेन, जो उनके टाउन का नाम था, वो काफी ज्यादा खुशहाल हो गया है। ये सुनकर रॉबर्ट वहाँ से चला जाता है और सीधा उसी एंटीक शॉप पर जाता है जहाँ का एड्रेस उस स्लिप पे लिखा था, जहाँ उसे एक ओल्ड ब्लैक लेडी मिलती है। रॉबर्ट को उस शॉप पे उसी के हम शक्ल की फोटो कुछ सोल्जर्स के साथ दिखती है। उस दुकान की ओनर जब रॉबर्ट को देखती है तो वो काफी शौक थी और वो उसे ये कहती है कि सच उसका दुश्मन है और इसीलिए वो उसे वहां से जाने के लिए कहती है। शॉप पे आने के बाद रॉबर्ट के सवाल कम होने की बजाय और बढ़ जाते हैं। इसके बाद वो वापस घर पे आता है और ये सब माया से डिस्कस करता है और हम देखते हैं कि माया ने उसके हमशक्ल की पेंटिंग अब घर की दीवार पे लगा दी थी, जिसे देखकर रॉबर्ट काफी गुस्से में आ जाता है और माया को गुस्से में वो सब बता देता है जो उसके साथ अभी तक हुआ। रॉबर्ट को अब ये लगने लगा था कि वो लोग उसे पहले से जानते हैं और वो पेंटिंग भी उसी की है, जबकि माया उसे समझाती है कि ऐसा नहीं है और वो दोनों लेडीज पागल हैं, इसीलिए रॉबर्ट उनकी बात पे ध्यान न दे क्योंकि वो यहाँ एक नई शुरुआत के लिए आए हैं। ये कहकर माया वहाँ से चली जाती है और टेंस्ड रॉबर्ट अपने हाथ में ड्रिंक लेकर ठीक उसी तरह बैठता है जैसा उस पेंटिंग में उसका हमशक्ल बैठा था। इसके बाद हम ब्लैक लेडी को अपनी शॉप पर देखते हैं जो फ्लाइट्स के टिकट सर्च कर रही थी। तभी उसे कुछ आवाज सुनाई देती है और उसके शीशे पे एक कीड़ा आके मरता है और वो अपने शॉप के अंदर एक कीड़े को आता देखती है और अचानक से सामने की खिड़की का शीशा टूटता है, जिससे कई सारे कीड़े उस लेडी पे अटैक कर देते हैं, जिससे उसकी मौत हो जाती है। अगले सीन में रॉबर्ट वॉशरूम में जाता है जहां उसका हमशक्ल उसी मिरर के रिफ्लेक्शन में आकर उससे welcome boy कहता है और उसका चश्मा तोड़ देता है। लेकिन ये एक सपना था जो रॉबर्ट देख रहा था और जब रॉबर्ट उठता है तो उसका चश्मा टूटा हुआ पड़ा था, जिसे देखकर वो और टेंशन में आ जाता है। सीन यहाँ से ड्राइंग रूम में शिफ्ट होता है जहाँ रॉबर्ट टीवी पे एंट्स की कमर्शियल देख रहा था, जिसपे हम एंट्स की क्वीन को देखते हैं जिसने काफी एग्स दिए थे और वो मर गई थी। ये कमर्शियल रॉबर्ट काफी ध्यान से देख रहा था कि तभी पीछे से माया आकर उसे बताती है कि वो प्रेग्नेंट है। ये सुनकर वो काफी खुश था और ऐसे ही कई महीने बीत जाते हैं और माया की डिलीवरी का टाइम आने वाला था। एक दिन रॉबर्ट जोसेफ के घर जाता है जहाँ के वॉशरूम में रॉबर्ट को उल्टा क्रूसीफिक्स दिखता है, जिसे वो सीधा करता है, लेकिन वो अपने आप ही उल्टा हो जाता है। वापस आते टाइम रॉबर्ट को एक रूम में उसके हमशक्ल की फोटो वहां भी मिलती है, जिसके बारे में जोसेफ उसे ये बताता है कि वो एलिस्टर एडगर की है और उसी ने इस टाउन को महामारी से बचाया था और पूरा गांव उसका कर्जदार है। जोसेफ का बिहेवियर रॉबर्ट के लिए काफी अजीब था। घर वापस आने पे माया रॉबर्ट से काफी नाराज थी क्योंकि वो जोसेफ के घर पे ऐसे घूमने निकल गया था। यही नहीं, जब रॉबर्ट घर वापस आता है तो उनके घर के मेन गेट के अंदर पांच फ्रॉक्स थे जिसे रॉबर्ट बाहर छोड़ देता है। अगले दिन माया जब घर पे नहीं होती तो रॉबर्ट के पास एक आदमी आता है जिसका नाम था मैक्सवेल ब्रूनो, और वो रॉबर्ट को अपनी गाड़ी में बैठा के अपना इंट्रो देता है और कहता है कि उसके पास उसके कई सवालों के जवाब हैं। वो रॉबर्ट को उसके हमशक्ल की काफ़ी सारी फोटोज दिखाता है जो डिफरेंट समय पे ली गई थी, जैसे कोई हिटलर के साथ थी तो कोई काफ़ी वक्त बाद की। ये सारी फोटोज ब्लैक एंड वाइट थी और कुछ कलर। जब रॉबर्ट उसके बारे में पूछता है तो मैक्सवेल बताता है कि उसकी रियल आइडेंटिटी अब कि उसकी रियल आइडेंटिटी अभी तक उसे नहीं पता है, क्योंकि जब उसे इसके बारे में जानने की कोशिश करी तो वो एक बार के लिए इसे भूलने लगा था, लेकिन बाद में कुछ फोटोज देखकर उसे इस बारे में याद आया था और इस हमशक्ल की फोटो कई जगह मिली। ये आदमी हमेशा उन इवेंट्स में होता है जिन्हें ह्यूमन काइंड बुलाना चाहेगी और अब रॉबर्ट भी वो बन सकता है, लेकिन अभी नहीं। इसीलिए मैक्सवेल उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है, काफी दूर किसी आइसोलेटेड जगह पे जहाँ उसे कोई ना ढूंढ पाए। इसीलिए वो रॉबर्ट को कुछ पैसे भी देता है ताकि वो अपनी जिंदगी स्टार्ट कर सके। पर रॉबर्ट की वाइफ और बेटा भी है, जिसपे मैक्सवेल बताता है कि उसका अपना कोई नहीं है, इस टाउन के लोग उसके दोस्त नहीं हैं और उसे यहाँ से चले जाना चाहिए। ये कहकर मैक्सवेल यहाँ से चला जाता है और रॉबर्ट भी इवनिंग में माया से वहाँ से जाने की बात करता है, पर माया उसे मना कर देती है क्योंकि अब उसका वही घर था और वो उसे नहीं छोड़ना चाहती थी। पर अगर फिर भी रॉबर्ट जाना चाहे तो वो जा सकता है, लेकिन उसका बेटा नहीं जाएगा। इन सबसे परेशान होकर रॉबर्ट अपनी दवाइयाँ लेने जाता है, लेकिन वो उसे नहीं मिलती और वो अपना मूड फ्रेश करने के लिए अपने बेटे के लिए कुछ नाम एक पेपर पे लिखना शुरू करता है और लिखते लिखते उसे नींद आ जाती है और जब वो उठता है तो वो पेपर गायब हो चुका था और उसके फोन पर एक मैसेज था जो कि मैक्सवेल का था, जिसमें लिखा था कि मैक्सवेल उसका वहीं वेट कर रहा है जहां उसने उसे बुलाया था। पर जब रॉबर्ट वहां पहुंचता है तो यहाँ आता है एक ट्विस्ट। जब रॉबर्ट देखता है कि मैक्सवेल की डेड बॉडी वहां पड़ी थी जिसे क्राइस्ट की तरह पेड़ पे लटका के मार दिया था और उस पे वही पेपर चिपका हुआ था जिस पे रॉबर्ट ने अपने बेटे का नाम लिखे थे और उस पेपर पे खून से एक नाम लिखा था जो कि था लूसिकन। ये देखकर वो काफी डर जाता है और घर वापस आता है, जहाँ वो माया को ढूंढता है पर उसे माया नहीं मिलती। रॉबर्ट को वहाँ वही डॉल मिलती है जिसे माया ने स्टार्टिंग में देखा था और जब रॉबर्ट उस डॉल के नीचे रखी फोटोग्राफ को देखता है तो वह एक फटी हुई फोटोग्राफ थी जिसमें उसका हमशक्ल एक बच्चे को लिए हुए था और ये आधी फटी फोटो उसी फोटोग्राफ का हिस्सा थी जो माया और उसकी माँ की थी। और अब वहाँ माया भी आ जाती है जो उसे सब सच बताती है। और यहाँ आता है एक ट्विस्ट कि उस फटी हुई फोटोग्राफ में उसका हमशक्ल और कोई नहीं बल्कि रॉबर्ट का फादर है, क्योंकि जब रॉबर्ट पैदा हुआ था तो उसे कोई उठा के ले गया था और उसे लंदन में स्मगल कर दिया था, इसीलिए उसके फादर ने माया को रॉबर्ट को ढूंढने के लिए भेजा था। हाँ गाइस, आपने सही सुना, माया और रॉबर्ट सगे भाई बहन हैं और अब माया रॉबर्ट के बच्चे की माँ है। वो बताती है कि ये सब काफी समय से चलता आ रहा है और ईडन फैमिली की जनरेशन में हमेशा ऐसे ही गिफ्टेड सन्स होते हैं जो बड़े होकर अपने किंगडम को संभालते हैं। पर रॉबर्ट ये नहीं मानता और कहता है कि वो आदमी उसका पिता नहीं है, वो असल में लंदन से ही है। और वो सभी लोग, केटी, वो ओल्ड लेडी और मैक्सवेल, वो सब सही कह रहे थे और उन्हें भी उसने ही मारा है। पर गाइस यहाँ मूवी का सबसे बड़ा ट्विस्ट आता है जब हमें ये पता चलता है कि उन लोगों को और किसी ने नहीं बल्कि रॉबर्ट ने ही मारा था, क्योंकि जब रॉबर्ट सो जाता है तो उसके अंदर का ईविल जागता है और वो उन सारे लोगों को मार देता है जो उसके काम में बाधा बनते हैं। इसीलिए उसने सबसे पहले केथी को मारा, फिर ब्लैक लेडी को और मैक्सवेल को खुद ही पेड़ पे लटका के मार दिया था। पर ये सब अच्छे रॉबर्ट को नहीं पता था। तभी रॉबर्ट बेहोश होने लगता है, जिसके बाद जब वो होश में आता है तो वो अपने कॉन्शियस में नहीं था और उसके पास टाउन के सारे लोग एक यूनिफॉर्म में खड़े थे, जिसमें से उनका हेड जोसेफ था और वो कुछ चैंटिंग कर रहा था और उन सबको विश्वास था कि अब उनका लीडर आने वाला है, मतलब कि ईविल रॉबर्ट, जो काफी समय से बॉडी चेंज करके उस टाउन में ही रह रहा था। और माया भी इसी का पार्ट थी जिसने एक लड़के को जन्म दिया था और अब रॉबर्ट के बाद वही इनका लीडर बनेगा। हम देखते हैं कि जब उसे होश आता है तो वो पूरा ईविल में बदल चुका था। होश में आते ही वो अपने बेटे को देखता है और वहाँ खड़े लोग काफी खुश होते हैं क्योंकि प्योर ईविल लीडर वापस आ चुका था। इस बीच हम फ्लैशबैक के एक सीन में देखते हैं कि जब माया पहली बार रॉबर्ट से बार में मिली थी तो वो उसके साथ जानबूझकर इंटरेक्शन बढ़ा रही थी। एंड सीन से पहले हम प्योर इविल रॉबर्ट को अपनी कार में कहीं जाता हुआ देखते हैं और वो माया को उसके बच्चे का ध्यान रखने के लिए कहकर वहां से चला जाता है। माया की बॉडी भी वैसी हो गई थी जैसे कि उसकी माँ की थी। वहां से जाते वक्त टाउन के लोग रॉबर्ट को काफी चीयर करते हैं और उसे अपनी नई इविल किंगडम बनाने के लिए भेजते हैं। जिसके बाद हम कुछ पेंटिंग्स को देखते हैं जो कि हेल की थी, जहाँ लोगों को पापों की सजा मिल रही थी और यहाँ लिखा हुआ आता है कि इविल इस दुनिया में एंड तक धरती पर रहेगा। और बस ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। सो गाइस यहाँ मूवी एंड हो चुकी है और अब स्टार्ट होती है मेरी थ्योरीज। दरअसल वो कोई ईविल नहीं बल्कि सेटन था, क्योंकि सेवेंटीज में एलिस्टर ने सेटन के साथ डील की होगी जिसमें सेटन ने उसके टाउन को महामारी से बचा लिया, पर इसके बदले उसकी खुद की सोल करप्ट हो गई, जिसके बाद उसके आने वाली जनरेशन ईविल हो गई। जैसे अब रॉबर्ट हो गया है और वैसा ही उसका बेटा भी हो जाएगा और वो ईविल इसी तरह एंड तक धरती पे रहेगा। मूवी में कई जगह हमें ये समझ में आ जाता है कि उस टाउन में कुछ गड़बड़ है, क्योंकि वहाँ के लोग रॉबर्ट को देखकर काफी एक्साइटेड थे और माया भी इतने बड़े इंसिडेंट को नॉर्मली ले रही थी, जैसे कि उसके हस्बैंड की पिक्चर उसी के घर में निकली थी और ये कोई कोइंसिडेंस की बात नहीं थी। लेकिन माया ने उस बात को वहीं खत्म कर दिया था। आपको याद होगा वो टीवी कमर्शियल जो कि रॉबर्ट देख रहा था, जिसमें वो एंट क्वीन एग देकर मर जाती है। वैसे एलिस्टर को यहाँ किंग बताया गया होगा। दोस्तों अगर रॉबर्ट मैक्सवेल की बात मान लेता और यहाँ से भाग जाता तो शायद वो बच सकता था, हालांकि ईविल उसके अंदर पहले से ही था, लेकिन इस एनवायरनमेंट में वो ईविल रूप पावर में आ गया और उसकी बॉडी पे कब्जा कर लिया और अब इस तरह वो ईविल एंड तक धरती पे रहेगा और बुराई को बढ़ाता रहेगा। हालांकि हम इसमें ये भी जान पाते हैं कि रॉबर्ट को अंदर ही अंदर पता था कि वो पेंटिंग उसी की है, लेकिन वो इस बात को मान नहीं पा रहा था क्योंकि रॉबर्ट के अंदर का ईविल एक तरह से उसे यही बता रहा था कि वो पेंटिंग उसी की है और वो रॉबर्ट का ही एक रूप है। तो दोस्तों ये था मेरा movie explanation latest horror release the visitor को लेके। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। और अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.